सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले हम आपको सुनवाएँ कि blog में Mayank Gandhi ने क्या क्या लिखा है, किस तरह से aam aadmi party और शीर्ष नेतृत्व पर सवाल उठाए हैं।
चार मार्च की बैठक के बाद मुझे लगने लगा कि पार्टी में सिद्धांत की पारदर्शिता बनाए रखने के लिए मुझे blog लिखना चाहिए। मुझे इसकी कीमत चुकानी पड़ी। पार्टी में फैसले लेने वाले दिल्ली के एक छोटे से ग्रुप ने मुझे बीबीएम ग्रुप से अलग कर दिया। आशीष खेतान और दूसरे लोगों ने मुझ पर हमले शुरू कर दिए। महाराष्ट्र के कुछ असंतुष्ट लोग भी मेरे खिलाफ इंटरव्यू देने लगे हैं। कुछ पुराने मामले खोले जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर मुझे पार्टी विरोधी काम करने वाला बताया जा रहा है। पार्टी बीएमसी चुनाव न लड़ने पर फैसला ले सकती है। मुझे जलील किया जा रहा है ताकि मैं पार्टी छोड़ दूँ। ऐसा ही कुछ yogendra yadav और prashant bhushan के साथ होना था, लेकिन आखिरी वक्त पर प्लान बदल गया। देखता हूँ मैं इन सब के बावजूद कब तक जमा रहता हूँ।
अमृता शेडगे हमारी संवाददाता इस वक्त मुंबई से हमारे साथ हैं। अमृता, वो कौन लोग हैं जो इस तरह की हरकत कर रहे हैं? blog में क्या कोई इशारा है या हम समझ सकते हैं? और क्या ये aam aadmi party में पूरी तरह से दो फाड़ है blog में, और क्या-क्या लिखा है अमृता?
देखिए सईद, इस blog की अगर बात की जाए तो बहुत बड़े खुलासे इस blog में किए गए हैं और जो नाराजगी है Mayank Gandhi की वो साफ तौर पर झलक कर बाहर आ रही है। हम देख सकते हैं ये जो blog है Mayank Gandhi ने लिखा हुआ, फ्राइडे, अ, कल शुक्रवार को कल लिखा गया ये blog है, जिन्होंने शुरुआत में ही उन्होंने कहा है कि जो 4 तारीख की जो मीटिंग हुई थी उस मीटिंग में क्या कुछ हुआ और उसके बाद जो कुछ भी सवाल उठाए गए उनके पूरे जवाब जो है वो उन्होंने ब्ला-, blog में देने की कोशिश की है। लेकिन इसका सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा ये है कि उन्होंने कहा है कि 4 तारीख की मीटिंग के बाद जो कुछ भी हुआ, prashant bhushan हो या फिर और कुछ पार्टी के नेता हो, वही कुछ मेरे साथ भी हो रहा है और इसीलिए मैं ये ब्ल-, blog लिखना चाहता हूँ। इसके बाद शायद और एक blog लिखूंगा जिसमें मैं 4 तारीख की जो मीटिंग थी उसमें क्या कुछ हुआ वो डिटेल, अ, देने की बात भी इसमें की गई है।
जी।
लेकिन ये एक बहुत अहम हिस्सा इसमें लिखा गया है कि जिस तरह से मुझे target किया जा रहा है, कुछ नेता है aam aadmi party के, मुंबई के या फिर महाराष्ट्र के भी, वो जिस तरह से मेरे साथ बर्ताव कर रहे हैं, मेरे बारे में बातें सामने आ रही है, आशीष खेतान जैसे कुछ नेता है जो मेरे बारे में गलत बातें फैला रहे हैं, उसको लेकर यही सामने आ रहा है कि जिस तरह से prashant bhushan के साथ हुआ हो इसी तरह से कुछ मेरे साथ करने की कोशिश है।
जी।
और ये भी लिखा गया है कि यही देखना है कि अब कितने दिन तक मैं ये सब झेल पाता हूँ या फिर कोई मुझे प्रेशराइज करेगा पार्टी से रिजाइन करने के लिए। बहुत बड़े मुद्दे हैं, बहुत बड़े खुलासे किए गए हैं इस पूरे blog में, जिसको लेकर ये साफ तौर से झलक रहा है कि aam aadmi party में किस तरह से जो अंदरूनी, अ, अ, क्रिटिसिज्म है वो किस तरह से बाहर आती दिखाई दे रही है।
जी। जी।
सईद।
अ, yogendra yadav prashant bhushan को हटाए जाने के बाद पीएसी से दो खेमों में बटी हुई पार्टी नजर आती है और आशीष खेतान ने भी blog में कटाक्ष किया था, Mayank Gandhi पर लिखा था कुछ लोग blog लिखेंगे कुछ इतिहास। तो Mayank Gandhi के नए blog के मामले में yogendra yadav क्या राय रखते हैं?
सारी खबरें मैं भी पढ़ रहा हूँ, लेकिन पार्टी के भीतर जो घट रहा है उसके बारे में मैं सार्वजनिक कुछ वक्तव्य देना नहीं चाहता। पार्टी की एक अपनी मर्यादा है, उस मर्यादा के भीतर रह के ही मैं काम करना चाहता हूं। दुख तो होता है, दुर्भाग्यपूर्ण तो है, लेकिन पता नहीं क्यों मेरी आस्था है। मैं बहुत मंदिर पूजा तो नहीं करता, लेकिन आस्था है। मेरी आस्था है कि ये aam aadmi party दूसरी पार्टियों से अलग है और देर सबेर हम देश के दिखा सकेंगे, अपने कार्यकर्ताओं को दिखा सकेंगे कि इस पार्टी में उस तरह के खेल नहीं होते, नहीं होंगे जो दूसरी पार्टियों में होते।